जी निशांत जी, मुझे लगता है थोड़ा सा इसमें आप विनम्रता से करेक्शन कर दूंगा, क्योंकि मेरे मस्तिष्क में आपकी छवि बहुत अलग है, तो मैं बहुत खुश हो गया था कि आज आपके साथ बैठना होगा। तो एक डॉक्यूमेंट ये और है, दावे नहीं प्रमाण।
हम्म
इसमें हमने हमारे अचीवमेंट्स को रखने का प्रयास किया है कि आखिर हमने पंद्रह साल में क्या किया। तो आप जिस भी क्षेत्र से बोलेंगे उस क्षेत्र में मैं चर्चा के लिए तैयार हूँ।
हम्म। कहां से शुरू करें?
इसके साथ ही साथ मैं एक बहुत विनम्र थोड़ा सा सबमिशन और रखना चाहता हूँ। हाँ, हमने दो हिस्सों में इसको रखा है, एक नारी शक्ति का और एक जो हमने ये रखा है दूसरा जो मेन मैनिफेस्टो रहता है उसको रखा हुआ है।
हम्म
तो हमने ये प्रयास किया है कि भारत में पहली बार हम एक इवोल्यूशनरी डेमोक्रेसी है, मैं सभी दलों के लिए कह रहा हूँ निशांत जी, तो भारतीय जनता पार्टी ने अपने अनुभव के आधार पर प्रयास किया है कि इक्यावन प्रतिशत जो जनसंख्या है देश की वो महिलाओं की लगभग हो जाती है, तो क्यों ना हम उसको भी उनके दृष्टिकोण से एड्रेस कर सकते हैं क्या?
हम्म
जब हम किसानों की बात करते हैं, सबकी करते हैं, तो इस प्रकार से पहली बार भारत के लोकतंत्र में ये प्रयास किया गया।
हम्म
मुझे लगता है बाकी दल भी इसको यदि अप्रिशिएट करेंगे और इसमें आगे बढ़ाएंगे तो जैसे हमारी डेमोक्रेसी विस्तारित हो रही है, बेहतर हो रही है, तो हम सब एक अच्छी चर्चा में जाएंगे।
हम्म।
तो मैं दोनों तीनों चर्चाओं के लिए तैयार हूं। आपके सवालों के जो भी होंगे मैं जवाब दूंगा।
सर कहां से शुरू करें आप बताइए।
पहला सवाल का जिक्र जो आपका था उसमें मैंने ये डॉक्यूमेंट रखा है, आप कहेंगे तो मैं जरूर जवाब दूंगा।
देखिए बड़ा मजा आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। मैं मैं आपसे एक सेकंड, अभय जी, अभय जी, अभय जी मेरी गुजारिश है, अभय जी एक मिनट प्लीज रुक जाइए सर।
निशांत जी,
हम इस शो में कोई चीख चिल्लान नहीं करेंगे, फैक्ट्स की बात करेंगे और फैक्ट्स पे बात करेंगे, ठीक है ना सर? अच्छा, मैं आपके सामने ओपन एंडेड क्वेश्चन रख रहा हूं हितेश जी, मैं चार इश्यूज आपके सामने रख रहा हूं, तीन, किसान, महिला और रोजगार। बताइए किससे शुरू करें, आपकी चॉइस है उससे शुरू करते हैं।
किसान, महिला और रोजगार तीन हुए, चौथा कौन सा बोल रहे हैं सर?
मैं भाई तीन ही की बात कर रहा हूं, इन तीन में बताइए किससे शुरू करें, उससे ही शुरू करते हैं।
ओके ओके, नहीं आपने बहुत अच्छा किया। जैसे मैंने आपको बताया था डेमोग्राफिकली इक्यावन प्रतिशत जो होते हैं वो पॉपुलेशन होती है जिसको एड्रेस करना चाहिए। इसी प्रकार से मध्य प्रदेश को आप भी जानते हैं अस्सी परसेंट लोग प्राइमरी सेक्टर में निवासरत हैं, यानी कि खेती, कृषि, पशुधन या कुक्कुट इससे जुड़े हुए क्षेत्रों में काम करते हैं। बहत्तर परसेंट होता है, यदि उनके आश्रितों को आप मिला लें तो लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट हो जाता है।
ठीक है, ठीक है सर,
तो स्वाभाविक है कि हमारा एक बड़ा सेक्टर वही है जिसका आपने नाम लिया है।
ठीक है। अब मुझे आप एक बात बताइए सर, एक मिनट, एक मिनट सर, सर एक मिनट, एक मिनट, मैं आपके सामने एक सवाल रख रहा हूं।
तो किसानों का जहां तक संदर्भ है, इसीलिए मध्य प्रदेश पायोनियर रहा है शिवराज जी के नेतृत्व में कि हमने किस
आपने इस बार किसानों के लिए कई सारे वादे रखे हैं, जितना कि मैं देख रहा हूं। मैं आपके आज के घोषणा पत्र को पुराने से कंपेयर कर रहा हूं। किसानों से हम शुरू करते हैं। आपने कई सारी चीजें बताई हैं कि किसानों के लिए हमें यह करना है। जैसे मिसाल के तौर पर आपने किसानों के लिए यह कहा है कि आप उनके लिए एक ऐसी योजना बनाएंगे जिसमें सी आ, जिसमें उनकी कृषि समृद्धि योजना हमने बनाई, लेकिन छोटे किसानों को लाभ नहीं मिल पाता, इसलिए हम छोटे किसान इस योजना के लाभ से वंचित ना रहे, हमने इसलिए दृष्टिपत्र में तय किया कि अब हम इसको भी लेके आएंगे, ठीक है ना। मैं सबसे पहले आपसे ये पूछता हूं कि आपके मध्य प्रदेश का अगर मैं जिक्र करूं और फैक्ट्स की बात कर रहा हूं मैं सर, थोड़ा एक एक चीज देख के बात करेंगे। किसानों के सुसाइड की अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा सुसाइड किसानों के वहां पर नहीं हो रहे हैं। क्या किसानों के सुसाइड नहीं बढ़े हैं? आप मुझे इसका एग्जाम्पल बता सकते हैं? और इतना ही नहीं, मैं आपसे एक और चीज पूछ रहा हूं, एक मिनट सर कंप्लीट कर लूं फिर बताइएगा इत्मीनान से। 2016 में रिसर्चर थे संजॉय चक्रवर्ती, एस चंद्रशेखर और कार्तिकेय, उन्होंने कहा कि फार्मर की इनकम 2003 से 2013 के बीच में 75 फीसदी बढ़ी है, लेकिन किसान की household per capita monthly income 1321 और 2013 में अभी भी 7 परसेंट लो है नेशनल एवरेज से। जवाब दीजिए, किसानों के सुसाइड की मैं अगर बात की जाऊं, हर आठ घंटे में मध्य प्रदेश में 2016 में किसान ने सुसाइड किया है, दोनों का जवाब दे दीजिए।
निशा जी, मैं बहुत तेजी से जवाब देने का प्रयास करता हूं क्योंकि प्रश्न आपका लंबा है। नंबर एक, यदि आप किसी भी कालखंड को उठाकर देखेंगे तो चूंकि मध्य प्रदेश में 80 प्रतिशत रहवासी ही किसान हैं, तो स्वाभाविक है कि जब आप सुसाइड्स का कंपोनेंट देखेंगे तो 80 परसेंट कंपोनेंट आपका उसी सेक्टर से आता हुआ प्रतीत होगा। नंबर दो, इसको रोकने के लिए फिर सरकारों ने क्या किया, तो सरकारों ने 18 प्रतिशत ब्याज दर को घटाकर शून्य किया है और हमने जो अभी लक्षित किया है लगभग चालीस हजार करोड़ का हम फसली ऋण देने वाले हैं, जिसमें 10 प्रतिशत मूलधन पर सब्सिडी है, यानी कि चार हजार करोड़ रुपए वापस नहीं आएगा। तो आप समझ सकते हैं ये करने का हम प्रयास कर रहे हैं कि न केवल हमने ब्याज मुक्त किया है, जो स्वामीनाथन आयोग ने कहा था कि क्या हम फसली ऋण जो होता है, जो बीज पर होता है, परिवहन पर होता है, क्या वो हम ब्याज मुक्त दे सकते हैं, तो मध्य प्रदेश वो पहला राज्य है जहां हम करने का वो प्रयास कर रहे हैं और सफलतापूर्वक वो चल रहा है।
हितेश जी, कब ये आपने फैसला कब किया सर?
ये मैंने एक उदाहरण दिया। इसके पश्चात कीमत का ठीक मूल्य मिलना, कौन सा वाला साहब?
ये फैसला कब किया आपने सर? ये जो आप मुझे बता रहे हैं अभी, ये फैसला आपने कब किया? ये फैसला
ये चालीस हजार करोड़ का तो अभी हमने ये चालीस हजार करोड़ का जो लक्ष्य है वो हमने इस मैनिफेस्टो में रखा है, क्योंकि पिछली बार हम लगभग इसको बीस हजार करोड़ क्रॉस कर चुके हैं।
सर,
और जो ब्याज मुक्त ऋण का फैसला है वो शिवराज सिंह चौहान जी पिछले चुनाव के पश्चात ले लिए थे।
सर, सर, सर,
लगभग हम, हम ये मान के चलिए पिछला पूरा टेन्योर हमारा ब्याज मुक्त का रहा है।
और इसके बावजूद भी 2016 फरवरी से लेकर,
उसके पहले हम 2003 में जो 18 प्रतिशत ब्याज दर थी उसको घटाते घटाते हम शून्य पर लेके आए।
हितेश जी, इसके बावजूद भी 2016 फरवरी से लेकर 2017 फरवरी के बीच में उन्नीस सौ बयासी किसानों ने सुसाइड किया, जो कि वन टेंथ है इस देश में किसानों के सुसाइड जो 16 साल में हुए उसका उसका वन टेंथ है।
जी, और इसी
16 साल में जो सुसाइड हुए उसका वन टेंथ है। आप तो फैसले कर रहे हैं लेकिन ग्राउंड पर उसका कुछ असर नहीं दिख रहा है।
देखिए निशांत जी, एक भी सुसाइड यदि होता है किसी भी सेक्टर से तो वो दुखद होता है, इसलिए हम लोग आंकड़ों को नहीं ले सकते, नंबर एक। नंबर दो, खेती आज भी जोखिम का व्यवसाय से नकारा नहीं जा सकता है। नंबर तीन, जो आपने आय बढ़ने का जिक्र किया है, जो हम 24 परसेंट या 20 परसेंट औसत ग्रोथ की बात करते हैं, किसान आय की करते हैं, उसकी वजह यह है कि एक फसली किसान तीन फसली पर आया है, क्योंकि सिंचाई का रकबा बढ़ा है, चौबीस घंटे बिजली मिली है, पर साथ साथ जब हम तीन फसल लेते हैं तो तीनों फसल की लागत भी जुड़ती है, तो साथ साथ समर्थन मूल्य का बढ़ाया जाना और उसी लिए हमने उसको उसमें शामिल किया है।
सर ऐसा है सर, सर,
आलू, प्याज और लहसुन जैसी फसलों को भी क्या हम समर्थन मूल्य देके या भंडारण में सब्सिडी देकर ला सकते हैं, उसका जिक्र इसमें किया।
सर,
आप बताएंगे तो हम उसको बेहतर करेंगे, जो पिछली बार नहीं था।
सर ये आपकी आपकी मैं विनम्रता, आपकी आपकी विनम्रता की, हितेश जी मैं आपकी विनम्रता की तारीफ करता हूं, लेकिन आपके सभी नेता चुनावों तक आते आते विनम्र होते हैं, उससे पहले नहीं होते हैं।
तो हाँ, हम उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी हमें और काम भी करना है।
आप एक्सेप्शन हो सकते हैं, लेकिन हमने खुद ही प्याज को लेकर स्कैम का मेरे ही शो में खुलासा किया था मध्य प्रदेश से, जिसमें बड़ी कार्रवाई हुई थी। खैर अभय जी, अब आपका काउंटर इस पर।
और आपके शो से मैंने ही जाकर जिस का आप जिक्र कर रहे हैं की थी, और हम किसी को नहीं बख्शेंगे जो किसान और सरकार के बीच
जी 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 जी। देखिए निशांत जी, निशांत जी,
ठीक है, पॉइंट सर, पॉइंट नोटेड।
में आएगा।
आ, निशांत जी, भारतीय जनता पार्टी का दृष्टि, भारतीय जनता पार्टी का आज का दृष्टि पत्र दृष्टिविहीन है।
अभय जी अब आपका काउंटर।
इसमें निकट दृष्टि दोष भी है और दूर दृष्टि दोष भी है। आज भी भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश के अवरुद्ध विकास की अंधकार को नहीं जानना चाहती और इस दृष्टि पत्र में भविष्य की कोई रोशनी भी दिखाई नहीं देती।
सर मुझे, मेरी इच्छा है कि आप लोग जुमलेबाजी जुमलेबाजी कहते हैं, रिटोरिक से जुमलेबाजी में नहीं जाएं, सीधे सीधे काउंटर मारे, जवाब दें उसका।
इन्होंने आज महिलाओं के लिए पृथक से दृष्टि पत्र जारी किया।
बताइए सर।
बिल्कुल निशांत जी, ये आत्मग्लानि भारतीय जनता पार्टी की है और अपराध बोध है कि महिलाओं पर अलग से इन्होंने दृष्टि पत्र जारी किया। मामा जी ने घोषणा की कि बेटियों में स्कूटी दूंगा पिचहत्तर प्रतिशत अंक आने पर। मामा जी एक सवाल मैं पूछना चाहता हूं, ये घोषणा तो कांग्रेस पार्टी ने भी की है, मगर वो वातावरण मध्य प्रदेश की बच्चियों को, मध्य प्रदेश की महिलाओं को कैसे दे पाएंगे? छियालीस हजार बलात्कार मध्य प्रदेश में हुए, हिंदुस्तान के सबसे ज्यादा। सात सौ पचपन प्रतिशत महिलाओं के अपहरण की घटना बढ़ी है जब से आप आए थे। दो सौ उनपचास प्रतिशत नाबालिग बच्चियों के साथ बलात्कार बढ़ा है। मामा जी जब आप आए थे तो सात हजार आपराधिक प्रकरण न्यायालय में लंबित थे, आज वो बढ़कर पिचासी हजार करोड़ हो गए। कन्विक्शन का रेट मात्र सत्ताईस प्रतिशत है, अर्थात तिहत्तर प्रतिशत अपराधियों के साथ मामाजी की सरकार खड़ी हुई दिखाई देती है।
अभय जी, अभय जी आपने पॉइंट रखा है।
फिर महिलाओं के अधिकारों की किस अधिकार से बात करते हैं? आपने शिक्षा की बात की, एक मिनट, एक क्षण मुझे दीजिए आप जितना जी
अभय जी, अभय जी, अभय जी एक मिनट सर, एक मिनट सर, एक मिनट प्लीज, एक मिनट। आपने ये जो बात रखी, मैं ये इस बात का कभी काउंटर लूंगा, लेकिन मैंने किसानों की बात की थी और जब मैं किसानों की बात कर रहा हूं तो आपके महाराष्ट्र में, देश में सबसे ज्यादा किसानों के सुसाइड वहां पर
इसका समाधान क्या है?
मैं किसानों पर जी।
होते थे, ठीक है। अगर मैं मध्य प्रदेश की बात करूं तो आपके टाइम पे मध्य प्रदेश में भारत का टोटल वीट प्रोडक्शन 9 परसेंट से भी कम था, इनके टाइम पे वो 17 परसेंट हो गया।
देखिए
कोई जवाब है? हर एक के हर एक के लिए मेरे पास सवाल है, जरा जवाब दीजिए इसका। और आप महिलाओं की बात कर रहे हैं, निर्भया आपके टाइम पर हुआ था जब केंद्र और राज्य में आपकी सरकार थी, निर्भया फंड आपने बनाया जिसका इस्तेमाल भी तब नहीं हुआ था।
हाँ हाँ बहुत अच्छा।
खैर उस पर मैं बाद में आऊंगा, पहले किसानों के इशू पे आप बता दीजिए आपका क्या है कहना।
आज आ, देखिए देखिए किसानों के लिए हमने जो घोषित किया है उसमें 80 लाख किसान उस कर्ज माफी के दायरे में आ रहे हैं और लगभग नब्बे हजार करोड़ रुपए हम उनका कर्ज माफ करने वाले हैं। आज जो घोषणा की है, चाहे उसको इनपुट कॉस्ट सब्सिडी कह लें या बोनस कह लें, ये कह रहे हैं सत्रह लाख मार्जिनल फार्मर को सात हजार रुपए अकाउंट में डालेंगे। अरे मामा जी ये बताइए, अड़तालीस लाख तीन हजार मार्जिनल फार्मर मध्य प्रदेश में हैं, कुल एक करोड़ छह हजार किसान हैं। ये एग्रीकल्चर सेंसस की चौबीस सितंबर दो हजार अठारह की रिपोर्ट मोदी जी की कहती है। सिर्फ सत्रह लाख किसानों को ढाई हजार करोड़ रुपए पर एनम भी खर्च उसमें नहीं आएगा। मैं एक सवाल करना चाहता हूं, आज मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी परेशानी यह है निशांत जी, आप जानकर चौंक जाएंगे कि चौबीस प्रतिशत मार्जिनल किसान बढ़ गए, ग्यारह लाख सोलह हजार किसानों ने मध्य प्रदेश में खेती छोड़ दी है, पैंतीस प्रतिशत आदिवासी भाइयों के बड़े किसान कम हो गए और छब्बीस प्रतिशत अनुसूचित जाति के बड़े किसान मध्य प्रदेश में कम हो गए। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये मोदी सरकार का डेटा है। सिर्फ टू पॉइंट सिक्स परसेंट किसानों के उत्पादन का धान प्रिक्योर किया है और छह प्रतिशत वीट प्रिक्योर किया है।
ये आप करेंगे क्या वो पूछ रहे हैं।
हम ये पूछना चाहते हैं मामा जी से कि बड़ी बड़ी बातें करने की अपेक्षा ये बताइए, जब उत्पादन अच्छा हुआ तो पंद्रह हजार एक सौ छब्बीस किसानों ने आत्महत्या क्यों की?
अभय जी, अभय जी हाँ सवाल पूछिए अपना।
क्या आपके पास कोई दृष्टि थी पंद्रह वर्षों में किसानों के लिए? किसान पुत्र तो आपने बताया, मगर किसानों के हित का जब वो फसलों के दाम मांगने आए तो उनके सीने में गोलियां उतार दी मामा जी आपने।
निशांत जी एक लाइन बोल दूं, एक लाइन,
ठीक है अभय जी, अभय जी एक मिनट, आप
तो ये, ये
एक लाइन।
एक मिनट अभय जी एक मिनट, आपने पॉइंट रख दिया, एक minute sir, sir sir please sir, आपको याद होगा मध्य प्रदेश में एक चुनाव लड़ते थे, हर एक के खिलाफ चुनाव लड़ते थे, उनका नाम था धरती पकड़, वो राष्ट्रपति के खिलाफ भी चुनाव लड़ जाते थे।
मुझको लगता है कि एक शिक्षा पर और मैं जी।
यहां पर ऐसा हो रहा है जैसे माइक पकड़ हो गए सबके सब। रुक जाइए सर, जवाब भी सुन लीजिए एक मिनट। हाँ सर हितेश जी, मैं आपसे जवाब ले रहा हूं, लेकिन आलोक जी से एक मिनट इस पे काउंटर ले लूं। आलोक जी, कोई भी साफ नहीं। अभय जी से मैंने उनकी सरकार के बारे में पूछा था जब उनकी सरकार मध्य प्रदेश में थी, और आप तो मध्य प्रदेश को अच्छी तरीके से जानते हैं, मैं तो पैदा वहां पर हुआ हूं, कोई जवाब नहीं मिला मुझे उसका सर।
जी। देखिए निशांत जी, असल में दोनों दलों की जैसे जिम्मेदारी है, अच्छा है कि वाजपेयी जी ने आज कहा कि नहीं सभी राजनीतिक दलों की जिम्मेदारी है। मेरा मानना है कि किसानों के लिए प्राथमिकताएं दोनों पार्टियां दें, ये तो बहुत अच्छी बात है, और वायदे भी पूरे करें। असली में एक समस्या है कर्ज माफ़ी और कर्ज का जो जिक्र किया गया है, कर्ज इसलिए है अभय जी भी और वाजपेयी जी समझे कि फसल बीमा योजना मैं मनमोहन सिंह जी की सरकार के समय में पंद्रह साल के आंकड़े मैंने बराबर करके किए, छापे भी हैं। हमेशा होता यह है कि उनको फसल बीमा में ठीक से पैसा नहीं मिलता। यदि मेरी स्कूटर में, मेरे मोटरसाइकिल में, मेरी कार में यदि कुछ एक्सीडेंट होता है तो उसका बीमा जिस तरह से मुझे पैसा मिल जाता है, किसानों को नहीं मिलता। इस गंभीर समस्या, खाली मुक्ति का वायदा यदि कर देंगे उसके बाद में कब मिलता है, ब्यूरोक्रेसी क्या करती है, एक तो ये समस्या है। इसलिए यदि बोनस का प्रावधान गाय के लिए भी किया गया, मैं इस पर फिर जोड़ूंगा, मैं समझता हूँ कि इस बात को माना जाना चाहिए। गौशाला खाली बना देने से, गौशाला पहले समाज का काम भी है जो हम पहले भी कह चुके, लेकिन सरकार चूँकि गाय आजकल क्या हुआ, ट्रैक्टर आया है। असल में निशांत जी आप भी इस समस्या को समझिए, मेरा ऐसा मानना है कि हम चूँकि गंभीर चर्चा कर रहे हैं कि देखिए यदि वो उसकी आमदनी बढ़ी है, जैसे आपने आंकड़ा ठीक दिया, गेहूं का उत्पादन यदि दुगना हो गया तो उसकी बिक्री यदि उतनी नहीं होती है तो उसके फिर वो अपने आप में कर्ज में यदि डूबा हुआ है तो उसके ज़्यादा संकट पैदा होता है। ऐसी स्थिति में सोयाबीन के ऐसा हुआ, कुछ और सब पिछली बार भी ऐसा हुआ है कि जिन्होंने सोचा कि ज़्यादा आमदनी होगी नहीं हो पाई, तो उनको कैसे पहले से प्री प्लानिंग में कैसे मदद करें। और किसानों को यदि यदि गाय उनकी है जिसका अब उनको हल चलाने के लिए बैल की ज़रूरत नहीं है या गाय बूढ़ी हो गई है, यदि उसका बोनस मिलेगा तो गाय को सड़क पर छोड़ करके जितनी दुर्घटनाएं होती हैं, आप उसका दूसरा पक्ष भी देखिए, बड़े पैमाने पर आप यदि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ ऐसे राजस्थान में घूमें, मैं हाल के महीनों में गया हूँ तो देखते हैं कि सड़कों पर पचासों गायें और रात के समय तो पूरी ही पूरी जो हाईवेज है उस पर पड़ी रहती थी। यदि उनको किसान अपने यहाँ सुरक्षित रखने लगेगा, एक ये राहत का काम है। किसानों को प्राथमिकता दे, जो आपका सवाल है, वायदे न किए जाएं और ब्यूरोक्रेसी पर कंट्रोल हो। असल में वाजपेयी जी, अभय जी, आप मानेंगे कि किस तरह से ब्यूरोक्रेसी यदि ठीक से काम न करे तो आपकी बड़ी योजनाएं, घोषणा पत्र, चाहे मनमोहन जी हो, मोदी जी हो, शाहनवाज जी, ये पूरी नहीं होती।
आलोक आलोक जी, हमने इसीलिए हर ग्राम पंचायत।